तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो यह है कि हाउ टू लोड मोर डेटा यूजिंग एजक्स इन लारावेल कि लारावेल में आप एजक्स का यूज करके डेटा को लूड कैसे करा सकते हो जैसे आपने देखा हुगा हम नीचे पेज स्क्रोल करते जाते हैं एक लोडर सा चलता थोड़ी देर बाद डेटा आ जाता यूजिंग एजक्स ठीक है तो वह हम देखने वाले हूंगे आज किस लेक्षर में तो सच चलिए मैं विदाउट वेस्टिंग टाइम स्टार्ट कर लेता हूँ इसको लोडर को सेट किया हुए ठीक है अभी लोडर है वो मेरे को कब सो करना है जब मेरा पीज रिफ्रेस होता है और उसमें डेटा लोड नहीं हो जाता है जब तक मेरा लोडिंग चलिगा यहां मैं पीज को नीचे डाउन करूंगा स्क्रॉल डाउन तब मेरा लोडर आए यहां पर मैं स्टार्ट कर लिता हूं सबसे पहले तो यहां पर मैं थोड़ा आपको अंदेशन करा जीटाऊर VOICE यहां पर इसलिऊंट क्लासप्र हमने उसर कि पर बात में मैं बात करूंगा सबसे पहले मैं कंट्रोलर के अंदर चलता हूं जहां पर मैं आज जाता हूं यूजर कंट्रोलर के पास यहां पर बेसकली कुछ नहीं है लोड मौर बेसकली क्या कर रहा है यूजर वीव को रेंडर कर रहा है बस सिंपल इसका इतना काम है ठीक है बाट यहां पर विसकली उसने जेक्वरी के सवडियन बगिरा डाल रहे कुछ css लगी हुई है यहां पर जो बात आ जाती है यह वाली लाइन जो आप देख रहे हैं यह मेरे को जो है आपका कुछ भी हो सकता है block of content या कुछ भी something हो सकता है ध्यान रखिए जुभी आपका repetition content है या जुभी repetition का HTML है उसको आप ध्यान रखना है ठीक है बिट्थ है वगरा दे रखिए यहां पर अब सबसे पहले आपको काम करने क्या है यहां पर हमको आ जाना अपने वह कंड़ पर ठीक है सबसे पहले मैं यहीं पर working करूंगा तो मैं यहां पर paginate का यूज करूंगा ठीक है पेजनेट यहां पर हम यूज करेंगे like मैंने 10 यूज कर लिया आप चाहे 5 यूज करो चाहे कुछ भी यूज करो मैं पेजनेट यूज कर रहा हूं 10 अब मैंने इसको variable में रग लिया like users करके और यहां पर मैं क्या करूंगा नीच आउंगा यहां पर क्या हो रहा है इस users variable में क्या सबसे पहले 10 users है ठीक है अब यह मैं if condition क्यों लगा रहा था like वाद में मानके चलिए हम क्या करेंगे इसी method की ऊपर जो हमारा लोड मोर है इसी की ऊपर मैं क्या करूंगा अपनी एजक्स को हिट कर मंगा ठीक है कि जिससे की वह आगे के 10 records आगे 10 records आगे 10 records बारवार ला करके दे ठीक है तो उसके लिए हम क्या करेंगे यहां पर डॉलर रेक्वेस्ट में हम चेक करेंगे एजक अब करेंगे ठीक है हमें कौन सा data render करना है हमें यह वाला data render करना है जो कि हमारा बिसकली यह है जो की repetition चल रहा है ठीक है तो मैं इसको just copy कर लिता हूं उस वारी मैंने कटी कर लिया है क्योंकि वह मेरे को data यहां से send करना है अपने controller method के पास से जो कि मैं अपने send कर दूंगा क यहां पर अपने view पर ठीक है view पर हमें कैसे load करना वह हम बाद में देखेंगे सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूं users में से as dollar user हम करके एक user को निकालने जिसमें हम क्या करते हैं like dollar data नाम का मैंने एक variable मनाया हुगा जिसमें क्या करेंगे हम dot equal means concatenateate करते जा रहा हूं means कि मैं append करत है उसके एक पार्ट को कॉंपी कर लो जैसे like मैंने यह वाला मेरा था यह विसकली मैंने एक पार्ट कॉंपी कर लिया बाकी कि मैं यहां से इसको repeat करता रहूंगा तो क्या होगा वहां पर data append होता रहेगा means multiple data जाएगा means मेरा कहने का मतलब यह था जो भी part repeat हो रहा है उसको य यहां पर concatenate कर दो क्या कर दो कि डॉलर यूजर नेम तो यहां पर मैं यूजर नेम को मैंने कर दिया सेम मैं यहां से जो है just copy कर लेता हूं और मैं आ जाता हूं अपने test at the rate gmail.com के पास जहां पर मैंने अपना email डाल दूंगा like user का email हो गया something जो गी था अब देखे यह क्या यह था बेसली इसमें क्या होगी html concatenate हो गें यह जो कीए औहला है तक है अब मैं क्या करhomme यहां से क्या कर दूंगा इसको करदूंगा return return dollar data यहां से मैंने कर दिया direct return ॹलर देटा तीक है, अब यहां से क्या हो Representatives Madame तेखिए सबसे पहले क्या होता है यहां से मैं रिफ्रेस्स करूंगा तो क्या होगा विसकली यह जो पार्ट है यह आपका यह वाला कोड चलेगा ठीक है सबसे पहले क्या होगा अपका ten user size में ठीक है और 10 user के साथ ही क्या कर दे यहां से हमने सेंट कर दिया ठीक है और यह हमारा परर्स्ट टाइम चल दा है जब हम पएज करा रही है तब हमारा यह रेटर поставail शिक दार झाल जाब क्या होगा यहां से हमें क्या करना होगा यह निकरिक हिसा सोटब ना यहां को करते हैं यहां पर मैं स्क्रिप्ट गणा लेता हूं और यहां सबसे पहले मेरे को अपनी यूरल का साइट का यूरल चाहिए और यहां पर आपको पता हैまた अपने लारावल के बिलेड एंजिन के विसकली यूज गर सकता हूँ अपने जो भी तरीके हैं लाइक टैम्पलेंट एंजिन ठीक है यहां पर मैं यूरल बना लेता हूँ जो कि मेरा स्लैस करके जो भी बनता है आपका रूट यूरल बिसकली जो भी आपका 127 जो आपका port number या domain होगा उसके साथ ठीक है तो सबसे पहले मैं ने dynamic URL बना लिया है जो भी मेरा URL साइट रहेगा अब मैं क्या करता हूँ यहां पर मैं where page is equal to 1 रग लेता हूँ ठीक है मतलब starting में क्या होगा मेरा page बन होगा ठीक है अब दिकी मेरा जो concept है वो क्या है विसकली जैसी विसकली सबसे पहले refresh करता है means यहां पर इस user page पर आता है तो हमारा return view चलेगा बट जैसे यह page आ जाता है जैसे आपके सामने आ रहा है तो सबसे पहले आपका loader होता हुआ होना चाहिए ठीक है डिस्प्ले नन मत करना इसको starting में जैसे user यहां पर user tab पर आएगा तो य function load more करके ठीक है load more या load underscore more कर लो या कुछ भी कर लो like load more कर लो ठीक है यहां पर क्या होगा इसमें क्या हो रहा होगा page जा रहा होगा ठीक है कि आप किस page के लिए request कर लो like page 1, page 2, page 3, something इसके लिए अब मैं क्या करूंगा यह जो load more page है इसको मैं direct यहां पर टॉप पर सबसे starting में call कर लोंगा ठीक है और इसमें मैंने पास कर दिया load more page page is equal to आपका one है starting में जैसे आपका first time page load होता है ठीक है अब मेरे को जरूवत क्या है अब मेरे को यहां पर यहां पर समयने वाली बात है और यहीं से अब आपका खेल स्टार्ट होता है URL मैं provide करूंगा सबसे पहले URL आप क्या रखना चाहते हो like मैं रखूंगा अपना site URL या URL site ठीक है कुछ भी रख लो मैं थोड़ा उल्टा कर दिया URL site अब यहां पर मैं यूजर राउट जो कि आपको पता यही method call होगा इस पर तो हमें यह बेजना होगा यहां सो slash user and question mark page बेज देंगे अब यह page में हम क्या करेंगे अपना page बेज देंगे ठीक है अब मैंने कहा कि अब यहां पर इसका टाइप रखूँगा टाइप आपको पता है मेरा यहां पर रहेगा get क्योंकि मेरे get request है अब यहां पर data type आपको बताना है data type आपको क्या रखने वाले हो ठीक है तो यहां पर जो data type होगा वो आपका html रहेगा क्योंकि आप क्या कर रहे हो इसलिए html form में रेटन कर रहे हो अपना response ठीक है यहां से देख पार हो यह आपका जो रेटन हो रहा है response हो as a html आ रहा है ठीक है तो हमने यहां पर पास कर दिए data type html अभी यहां पर जब एजक्स send हो रही है उससे पहले हम क्या करेंगे अपने loader को सो कराएंगे ठीक है अब देखिए यहां पर मेरे loader को क्या class दी गई है means जो मेरा div है loader का supermost div तो यह एजक्स loading ठीक है इसको मैं कर दूँगा सो basically by default सो हो रहा होगा और अगर आप उसको discipline भी कर दोगे तो य एक impression पड़े गलत पड़ेगा like सबसे पहले हैड था फिर अचानक से या या फिर हमारा data है तो सो कराके रखिए starting से ही जिससे की पता चले user को data load हो रहा है ठीक है तो यहां पर हम क्या करेंगे before send का use करेंगे before send ठीक है यह इसकली क्या करेंगा जब हमारी यहां पर हम क्या करेंगे यह हमारा method बन चुका है अब यहां पर जो हमारा method बना है इसमें हम क्या करेंगे dollar.ajax loading को हम करा देंगे जरूरी है क्योंकि अभी क्या होगा इसको मैं head कर दोंगा जब मेरे 10 रिकॉर्ड आगे starting में पहली है पर जैसे में जो बेंडो का scroll होगा वो मैं जैसे नीचे करूंगा तो मेरा scroll again वो sorry loader मेरा अगें जोना चीए इसलिए मैं यहां पर एजक्स loading को सो करा रहा हूं ठीक है एंड तन यहां पर आपको करने का है बिसकली यहां पर डॉट डन ठीक है अब यहां पर देखी बिसकली जब आपका डन हो जाएगा ठीक है डन के case में हम पर हैंडल करना है function और function में बिसकली क्या हो रहा हुगा इसको semi-colon को मिया लगा करके चलते हैं ठीक है function में क्या हो रहा हो जब डन हो जाता है मतलब कि आपके पास data आ चुका है ठीक है यहां आपके पास done होगा या fail होगा basically मैं यहां पर fail भी बना देता हूं जिससे कि आप आपका function होगा function जिसमें आपकी error होगी simple और कुछ नहीं है ठीक है यहां पर भी मैं function में बनाई देता हूं fail का जो भी है like यहां पर देखो आप क्या करेंगे like when a jqx मतलब यह एक मैं पास कर रहा हूं like इसके पास विसकले fail के पास तीन parameters जाते हैं ठीक है parameters है जो कि इसलिए यह कहा है jqxhr आप कुछ भी रगलो इसका नेम ठीक है आप जरूर नहीं है मैं यहां पर jqxhr इसलिए I hope आपने java script में पढ़ा हो I think I hope कि आपने नहीं पढ़ा हूगा जहां पर xmlhtp request का object वन था ठीक है तो यहां पर भी same है बट यहां पर jq लग गया xmlhtp request यहां पर हम यहां पर आपका जाता है और फिर आपका जाता है फिर आपका जाता है थ्रो एरर ठीक है like thrown error ठीक है यह विसकली आपके variables हो गये ठीक है means as a parameter हम पास हो रहे है ठीक है अब मैं यहां पर alert करा जाता हूंगा अगर कोई error आती है तो हम alert कराते like no response या कुछ भी आप लेख सकते हो no response found ठीक है या no data found आप यह रख लो यह जादा simple रहेगा no data found sorry no response found क्योंकि यहां पर error आई है not data नहीं found हो है ठीक है no response found यह मैंने कर लिया अब done की case में यहां पर हमें handle करना है done की case में हमें करना है सबसे पहले हम check करेंगे if data.length ठीक है data.length अगर एकवल एकवल होती है 0 के तो उस case में हम क्या करेंगे इस जो आपका alex loading है इसको हम यहां पर लेकर क्या आते है जब आपका data की जो length है वो अगर 0 हो जाती है by chance ठीक है तो उस case में हम क्या करेंगे यहां पर लेख देते हैं like HTML कट देता हूं और यहां पर लेख देते ह पहले मेरा image थी जिसमें मैंने यहां पर image डाली हुई है अब by the way मान के चलो image मतलब की data नहीं मिलता है last मान के चली है उसने की 110 तक scroll कर लिया फिर क्या होता है हम मैं क्या करूंगा HTML को यहां वहां पर append कर देता हूं image को attach देता हूं फिर तो अगे यूजर जब refresh कर लेगा तो बढ़ना data मिलेगा ही मिलेगा अगर आपको आपकी जो length है वह अगर 0 होती है तो तो कोई बात नहीं है sorry 0 होती है तो हम यहां पर यह कर रहा है बढ़ना हम यहां पर data को append करेंगे data को append करने का क्या जरीए है सबसे पहले जो हमारा Ajax loading था उसको हम कर देंगे hide ठीक है मतलब hide क करेंगे क्यों कि वह अभी run को रहा था ठीक है अब हम क्या करेंगे जो हमारा result नाम का class था ठीक है results ठीक है sorry id थी इसमें मैं क्या करूंगा data को append कर दूंगा data को append करना सिंपल यहां पर मैं क्या करूंगा dollar sorry has results और यहां पर मैं डारेक्ट लिख दूंगा dot append ठीक है जैसा कि आपको पता है append हम यूज करेंगे इसके हमें html पास करने होती है और html आपकी यहां से आई रही है जैसा कि आप देशकते हो जो कि data नाम के वेरीवल में तो हम क्या करेंगे डारेक्ट अपने data वेरीवल को यहां पर डारेक्ट पास कर देंगे इसमें कोई जैसे ही हम नीचे स्क्रॉल कर रहे हैं जो हमारा 10 data ठीक है लाइक वन टू थृफ्री फोर फाइब सिक सेवन एट नाइन टैन जो भी data है उसको लाइक मैं अब जैसे बिंडो को स्क्रॉल कर रहा हूं तो मेरे और 10 records आने चाहिए ठीक है तो उसके लिए हम क्या करेंगे यहा पर आ जाते हैं लाइक मैं इसके बीच में कर लेता हूं कोड जो भी मेरे को करना है ठीक है तो यहां पर मैं चेक करूंगा dollar window dollar window.scroll जब आपका scroll हो रहा है तब हम यहां पर यूज करने वाले हैं विसकली तो यहां पर हम क्या करेंगे function पास करेंगे function यहां पर यह आपका चलने वाला ठीक है तो जब बेंडो स्क्रॉल होगी तो वह हम यहां पर चला रहे हैं हम यहां पर एक if case चला करके रखाएंगे if case के अंजर ही ही हमको क्या करना होगा page को plus plus करेंगे सबसे पहले मैं बता देता हूं condition हमारी क्या लगने वाली है सबसे पहले हम चेक करेंगे dollar window की window.scroll top ठीक है यह द्यान से देखिएगा top कैसे मैं लिख रहा हूं ठीक है camel के सिजह है plus कर देता हूं ठीक है dollar window.height ठीक है यह मैंने सबसे पहले क्या निकाले scroll top ठीक है scroll का top एंड यह पूरी की पूरी height मैंने निकाली अब like मान के चलिए आप किसी div के अंदर work कर रहे हो तो आप वहां पर उसकी ID या class पास कर दोगे ठीक है like मान के चलिए अब मैं window के अंदर work कर रहा हूं means कि मेरे पास document है पूरा document जिसमें मैं working कर रहा हूं पाइद भी मान के चलिए कुछ ऐसा पार्ट है जो कि इतना सा है like मेरा माउस दिगाई दे रहा हूँ इतना सा पार्ट है अगर आपका इसमें scrolling लगा हुआ है ठीक है आपके div के अंदर तो आप वहां पर क्या करोगे div की class लो या ID लो उसको यहां पर direct पास कर तो जहां पर म प्लस करो एंड अगर उससे ज्यादा हो जाती है like वान के चलो आपने स्क्रॉल कर दिया ज्यादा कर दिया ठीक है आप थोड़ा माइनस प्लस कर सकते हो आपके इसाब से जो भी आपको सही लगता है फिर मैं क्या करता हूं dollar document जो की मेरा document है ठीक है dot height ठीक है dot height यहां पर थो document का चेक कर रहा हूं document basically मेरा हो गया पूरा बट बिंडो मेरा particular इसको चेक कर रहा है ठीक है तो यहां पर अगर इसकी height अगर ज्यादा हो जाती है तो मैं page को कर दूंगा plus plus अब page क्या हो जाए plus plus हो जाए पहले one था अब यहां पर हो जाए two और फिर मैं कर लूंगा अपना load more page को call again ठीक है तो यहां पर अब हम टेस्ट कर लेते हैं कि क्या यह हमारा proper work करेगा या नहीं तो लोड हो रहा है data like बैतर तरीक से लोड होता है data देख सकते हो अब मैं ज slider था वो ऊपर चला गए छोटा भी हो गया अब देखेगा दियान से देखेगा मेरा जो लोड नीचे आएगा देख सकते हो आ रहा है और data आ भी रहा है proper ठीक है तो हम मैं load करता जा रहा हूं मेरा proper तरीके से data आप आ रहा है वह आपका तरीक आएगी वह आप किस तरीके से क पसंदा होगा क्योंकि यह काफी ज्यादा important था पार्ट अगर आप कहीं add कर रहे हो अपने website के अंदर कहीं feature add कर रहे हो तो यह काफी ज्यादा useful रहेगा I hope आपको बस only यहीं पर change करना होगा बस और कहीं नहीं है बाकी यहीं change होगा ठीक है तो मिलते हम next lectures so next lectures देखना ना यहीं थांकिय।